सोयाबीन के भाव बढ़ने की राह देखते देखते किसान अब निराश होने लगे हैं। विश्लेषक भी सोयाबीन के भाव को लेकर कोई स्थिति स्पष्ट करने की स्थिति में अब तक नजर नहीं आए हैं। इधर देश में मानसून में दस्तक दे दी है। खरीफ सीजन में अन्य खरीफ फसलों के साथ साथ सोयाबीन की बुवाई का समय नजदीक आ गया है। एमपी और महाराष्ट्र में सोयाबीन की खेती अधिक होती है। इन दोनों राज्यों के किसानों को सोयाबीन की खेती से नुकसान उठाना पड़ रहा है। सोयाबीन के वैश्विक स्टॉक में तेज गिरावट हुई है। इसके बावजूद सोयाबीन के भाव बढ़ नहीं पा रहे हैं। सोयाबीन के भाव में लाभ की जगह किसानों को हानि हो रही है। लेकिन एमपी एवं राजस्थान महाराष्ट्र के किसानों के पास सोयाबीन के अलावा अन्य विकल्प कम होने के कारण सोयाबीन की खेती किस छोड़ नहीं पा रहे हैं, जबकि सितंबर में नई सोयाबीन फसल आ जाएगी। ऐसे में किसानों, व्यापारियों एवं सभी की यह जिज्ञासा है कि आने वाले समय में सोयाबीन के भाव क्या रहेंगे। आपको बता दें कि विदेशी सोयाबीन होने से इसके भाव अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होते हैं। अर्जेंटीना, ब्राजील के अलावा अन्य देश में सोयाबीन की बड़ी पैदावार में ली जाती है और इसके भाव भी विदेश से ही तय होते हैं। देश की सोयाबीन की डीओसी अधिक बिके तो देश का सोयाबीन के वाले भाव पर बिकने लगता है। देश की डीओसी कम बिकने से और विदेश की अधिक बिकने से सोयाबीन के भाव दो तीन साल से किसानों को कम ही मिल रहे हैं। इस समय मंडियों में सोयाबीन 4500 से 4800 रुपये प्रति क्विंटल तक बिक रहा है। ग्रेडिंग सोयाबीन जिसे बीज वाला कहा जाता है, इसके भाव भी 5000 से 5200 रुपये प्रति क्विंटल तक मंडी नीलामी में चल रहे हैं। दरअसल खाद्य तेल की उपलब्धता के कारण सोयाबीन के भाव नहीं बढ़ पा रहे हैं। खाद्य तेलों की वैश्विक कीमतों में गिरावट के कारण भारत में इनका भरपूर आयात किया गया। अप्रैल में भारत का पाम तेल आयात सालाना आधार पर चौंतीस दशमलव एक एक परसेंट बढ़कर छह लाख चौरासी हजार टन पर पहुंच गया है। Solvent extractors association of India ने कहा कि अप्रैल में भारत के कुल तेरह लाख चार हजार चार सौ नौ टन खाद्य तेल आयात में पाम तेल की हिस्सेदारी बावन परसेंट थी, जिसमें सूरजमुखी और सोयाबीन तेल का आयात छह लाख बीस हजार तीन सौ पंद्रह टन था। इसमें कहा गया है कि गैर खाद्य तेलों सहित कुल वनस्पति तेल आयात अप्रैल में 26 परसेंट बढ़कर तेरह लाख अठारह हजार पाँच सौ अट्ठाईस टन हो गया, जो एक साल पहले समान अवधि में दस लाख पचास हजार एक सौ नवासी टन था। रिपोर्ट के मुताबिक अप्रैल से मई महीने में वैश्विक स्तर पर सोयाबीन तेल की कीमतें 40 डॉलर प्रति टन गिर गईं, जबकि सूरजमुखी तेल की कीमत पिछले महीने 15 डॉलर प्रति टन कम हो गई। भारत दुनिया का सबसे बड़ा खाद्य तेल आयातक है। इंडोनेशिया और मलेशिया आरबीडी पामोलीन और सीपीओ के प्रमुख आपूर्तिकर्ता हैं, जबकि सोयाबीन तेल अर्जेंटीना और ब्राजील से तथा सूरजमुखी तेल रूस, रोमानिया और यूक्रेन से आयात किया जाता है।
पाम तेलों में आरबीडी पामोलिन का आयात बढ़कर एक लाख चौबीस हजार दो सौ अट्ठाईस टन हो गया, जो एक साल पहले की समान अवधि में एक लाख बारह हजार दो सौ अड़तालीस टन था। सीपीओ, कच्चा पाम तेल का आयात पहले के तीन लाख तिरानवे हजार आठ सौ छप्पन टन से छत्तीस प्रतिशत बढ़कर पाँच लाख छत्तीस हजार दो सौ अड़तालीस टन हो गया, जबकि कच्चे पाम कर्नेल तेल का आयात तीन हजार नौ सौ नब्बे टन से लगभग छह गुना होकर तेईस हजार छह सौ अठारह टन हो गया। नरम तेलों में सोयाबीन तेल का आयात दो लाख बासठ हजार चार सौ पचपन टन से बढ़कर तीन लाख पचासी हजार पाँच सौ चौदह टन हो गया। हालांकि सूरजमुखी तेल का आयात दो लाख उनचास हजार एक सौ बाईस टन से घटकर दो लाख चौंतीस हजार आठ सौ एक टन रह गया। खाद्य तेल की पर्याप्त उपलब्धता के कारण ही देश में तिलहन के भाव नहीं बढ़ रहे हैं। मानसून की बारिश के पूर्व किसान वर्ग अपने खेतों की जुताई करने में लगे हैं। किसान इस वर्ष भी सोयाबीन की ही खेती करेंगे। इसके अलावा अन्य विकल्प नहीं होने से किसान वर्ग का पूरा ध्यान इसी फसल पर लगा हुआ है। किसान सरकार से मांग कर रहे हैं कि आगामी दिनों में सोयाबीन के भाव में उत्पादक किसानों को नुकसान नहीं हो, इसके लिए सरकार को प्रयास करना चाहिए, क्योंकि तीन साल से किसान वर्ग को सोयाबीन में भाव नहीं मिलने से लागत भी नहीं निकल पा रही है। इसे ध्यान में रखते हुए इस उपज का नया रोड मैप बनाने की जरूरत है। सोयाबीन के भाव में तेजी आने को लेकर चौपाल समाचार ने पहले पूर्वानुमान जारी किया था। जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार सोयाबीन के वैश्विक स्टॉक में गिरावट हुई है, लेकिन इस वर्ष ब्राजील, अर्जेंटीना में उपज रिकॉर्ड आई है। अमेरिका में भी अच्छी बिजाई से भाव के गिरावट की संभावना बढ़ गई है। यही कारण है कि सोयाबीन प्लांटों में सोयाबीन खरीदी का भाव जून माह में भी पाँच हजार रुपये पार नहीं कर पाया। हालांकि सोयाबीन के भाव आने वाले कुछ महीनों में कैसे रहेंगे यह विशेषज्ञ तय नहीं कर पा रहे हैं। व्यापारियों की माने तो सोयाबीन के भाव यदि बढ़ते भी हैं तो बहुत कम मात्रा में बढ़ेंगे। यह भाव पाँच हजार रुपये क्विंटल के आसपास ही रहने वाले हैं। सोयाबीन के भाव को लेकर अमेरिकी कृषि मंत्रालय ने वैश्विक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट की माने तो सोयाबीन के भाव में तेजी आने के आसार हैं। यूएसडीए की हाल ही में प्रकाशित रिपोर्ट में बताया गया है कि सोयाबीन के उत्पादन में वैश्विक स्तर पर कमी आई है, वहीं स्टॉक भी कम हुआ है। इसके कारण भविष्य में सोयाबीन के भाव एक बार फिर ऊंचे होंगे। यूएसडीए की रिपोर्ट में तेजी मंदी लायक नहीं आई है। यूएसडीए द्वारा जारी रिपोर्ट में सोयाबीन उत्पादक प्रमुख देश ब्राजील में उत्पादन अनुमान में 10 लाख टन की कटौती की है। रिपोर्ट में ब्राजील में सोयाबीन उत्पादन का अनुमान एक सौ छप्पन से घटाकर 155 मिलियन टन कर दिया गया है, जबकि जानकारों का अनुमान एक सौ बावन दो आठ मिलियन टन का था। दूसरी ओर अर्जेंटीना में फसल 50 मिलियन पर अपरिवर्तित रखी है, जबकि जानकारों के अनुमान पचास दशमलव दो तीन मिलियन टन लगाया था। विश्व में सोयाबीन का स्टॉक एक दशमलव पाँच प्रतिशत घटकर एक सौ चौदह दशमलव दो सात मिलियन टन होने का अनुमान रहा। हालांकि अभी इस रिपोर्ट का अधिक असर दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि देश में सोया तेल का भरपूर स्टॉक है, वहीं पाम तेल का आयात निरंतर बना हुआ है। लेकिन जैसे ही सोया तेल का स्टॉक कम होगा, वैसे ही सोयाबीन के भाव में बढ़ोतरी होगी। यूएसडीए की रिपोर्ट के अनुसार विश्व में सोयाबीन का उत्पादन तेरह दशमलव छह मिलियन टन की गिरावट आने का अनुमान है। दूसरी ओर सोयाबीन के स्टॉक में भी कमी आ गई है। विश्व में सत्रह दशमलव छह लाख टन स्टॉक में कमी देखी जा रही है। उत्पादन में गिरावट एवं स्टॉक में कमी से निकट भविष्य में सोयाबीन के भाव बढ़ने की संभावना बढ़ गई है। सोयाबीन के भाव कब तक बढ़ेंगे, इसको लेकर विशेषज्ञों में कोई स्पष्ट राय नहीं बन रही है, लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं कि जून, जुलाई एवं अगस्त माह में सोयाबीन के भाव तेज रहने वाले हैं। इसकी एक वजह यह भी है कि अब सोयाबीन की मांग में वृद्धि हो रही है। Bureau report, market times TV.